हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो दा ट्राइफ़ टाइरोल्स, दिसिच गौरब पांडे, चाइल्ड डिवलप्मेंट एंड साइकोलोजी से रिलेटेट यहां चौथा वीडियो है, इसके पहले के वीडियो में मैंने जीन पियाजे के कॉगनेटिव डिवलप्मेंट थेयोरी और लेव वाइगोस्की के सोचियो कल्चरल थेयोरी के बारे में पढ़ दिया है, आज के इस वीडियो में हम प्रिंस्पल आफ डिवलप्मेंट यानि की विकास के सिध्धान्त को पढ़ेंगे, मुखरूप से इसे बोलेंगे प्रिंस्पल आफ चाइल्ड डिवलप्मेंट, ब काफी अच्छे questions पूछे जाते हैं, तो यहाँ topic seated की परिक्षा के लिए अतिन्त महत्पूर्ण है, अगर आप seated की त्यारी कर रहे हैं, तो इस वीडियो को अवज से देखें, याप किसी भी teaching examinations के त्यारी कर रहे हैं, तो आपके लिए यह वीडियो अतिन्त महत्पूर्ण ह और प्रियास करें कि इसे जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने friends को सेयर करें ताकि उनकी भी कुछ help हो सके, आए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि विकास के सिध्धानतों की का जरूरत पड़ी, विकास का सिध्धानत क्य जलने वाली प्रक्रिया है, तो बच्चे के विकास को समझने के लिए मनोबैग्यानिकों ने कुछ सिध्धानत दिया है, आए हम उनी सिध्धानतों का अध्यन करते हैं, पहला सिध्धानत है निरंतरता का सिध्धानत या principle of continuity, जैसा कि निरंतरता सब दूसे ही समन में आ रह प्रक्रिया है, विकास लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, यहां जैसे समय कभी रुकता नहीं, यह लगातार चलता रहता है, वैसे बच्चे का जो विकास होता है, वहां कभी रुकता नहीं, पूरे जीवन परियंद चलता रहता है, बच्चे के जन्म से पहले, यानि उस गर्व से लेकर कब रत्र चलने वाली प्रक्रिया कहा जाता है दिरंतर्था का शिध्धान्त Skinner नामक मनबेग्यानिक ने दिया है और इसमें बताया है कि जो बच्चे का विकास है वो हम्मंद मंद जरूर होता है लेकिन लगादार चलने वाली एक प्रक्रिया है दूसरा शिधान्त है विकास की दिशा का शिधान्त principle of direction of development बच्चे का जो विकास होता है वह एक निशित दिशा का पालन करता है एक fix direction को follow करता है और विकास के दिसा को सिध्धान को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है जिसमें सिफैलो काउडल और प्रॉक्सिमो डिस्टल में डिवाइड किया गया है सिफैलो काउडल इसे सिरो पादोन मुखी या मस्ताधो मुखी सिध्धान कहते हैं बच्चे का विकास एक निस्चत दिसा का पालन करता है जिसमें वह सिर से लेकर पैल की तरफ उसका विकास होता है। कि इसे सिरो पादोन मुखी या सिफैलो काउडल कहा गया है वैसे जो सिफैलो वर्ड है या एक रूट वर्ड है जो कि हमारे माइंड से यह मतलब वह मंदब उसकी रियल की हड़ि बिक्सित होती है फिर उसके बाद मंदब पर रियल की हड़ि पर कंट्रोल करता है बैठना चालू करता है फिर उसके ridersk continuar स्थारे विकास लेकर, बाहर की ओर होता है, जैसा कि इस फीगर में दिखाया गया है, दखिए, सिफ्लो कॉडल, जो सड से लेकर पैर तक होता है, उसे सिफ्लो कॉडल कहा गया है, head to foot, जबकि प्रॉक्सिमोरिस्टल में, जा उसकी स्पाइनल कॉड है स्पाइनल कॉड से लेकर जो बाहर का अरिये से हाथ हो गया फिर उंगलियां हो गई आउटवर्ड आर्म एंड लेक्ट दा हैंड एंड फीट तो जो यह एरिया है यह प्रॉक्सिमो डिस्टल के अंतरगत आता है तीसरा सिध्धान्त है बेक्तिगत बिविनताओं का सिध्धान्त जैसा कि हम जानते हैं कि मतलब कोई भी बच्चा हुआ तो उसकी सब की कुछ अपनी खास बिसेस्ता हैं होती हैं उनका अपना सोचने का नजरिया होता है उनका अपना माइंड अलग होता है थोड़ा सा उनके शामबेगिक जो उनका विकास होता है वह कुछ न कुछ भिन होता है मतलब मानसिक, सारेगिक, समाजिक, सामबेगिक इन सभी रूपों में बच्चा कहीं न कहीं एक दूसरे से भिन होता है तो बच्चे का जो विकास होता है वह भी कहीं न कहीं भिन भिन तरह से होता है इसमें व्यक्तिगत विभनेता की शिधानत के बारे में बताया गया है और व्यक्तिगत विभनेता का सिधानत हरलाख नॉमक साइकोलोगिस्ट अमनोग ज्यानिक ने दिया है इस्सिधान्त Qn provinsi बिक्तिकत रूप से भिन्न होते हैं इस प्रकारुन का विकास भी भिन्न भिन्न प्रकार से होता है अगला सिधान्त है वंसा नुक्रम एवं वाता वरण की अंता क्रिया का शिधान्त प्रिंस्पल आफ एंटरेक्शन बिद्बून हेरेडिटी एंड इन्वाइरमेंट का प्रभाव यह दोनों वंसा नुक्रम और वाता वरण दोनों की अंता क्रिया के द्वारा बच्चे का विकास लगातार जीवन परियंत चलता रहता है तो बच्चे के विकास में वंसा नुक्रम और वाता वरण दोनों की बराबर की हिस्सेदारी होती है ऐसा नहीं कि वंस और वाता वरण पर निर्भर करता है और उसके विकास में इन दोनों की भूमी का बिल्कुल समान होती है इसमें बताया गया है वुडवर्थ नामक साइकोलाजिस्ट ने बताया था कि जो बच्चे का डिबलप्मेंट होता है वो हेरेडिटी और इन्वायर्मेंट के मल्टिप आज का अगला सिधानत है निश्चित अनुक्रम का शिधानत बच्चे का विकास एक निश्चित अनुक्रम का पालन करता है वो बच्चा चाहे भारत का हो चाहे साउथ अफ्रीका का हो चाहे अमेरिका का हो चाहे जहां का हो लेकिन बच्चे का जब जन्म होगा तो जन्म से मंदब जन्म के समय पहले साइसव आवस्ता आएगी और अगर कोई बच्चा बाहर का है तो वहाँ पर भी सैसवास्ता ही आएगी उसके बाद फिर बाल्या आवस्ता पिर कि सोरा आवस्ता ऐसे एक ऐस्च बच्चे का बिकास वह थो सिक्वेंस को फॉलो करता है यسे बच्चा बच्चे के जनम मँब तो पहले उसका सरीर का विकास होगा फिर उसका गामक विकास मतलब वो चलना हाथ पर रहिलाना उठना बैठना सीखता है फिर उसकी भासा का विकास होगा बोलना सिखेगा अपने विचारों को उसका नुक्रम का सिध्धान्त दिया गया है अगला सिध्धान्त है सामान इसे बिसिष्ट की और का सिध्धान्त प्रिंस्पल ऑफ जनरल टू स्पेसिफिक इस सिध्धान्त के नुसार बालक पहले सामान ने क्रियाएं करता है फिर उसके बाद बिसिष्ट क्रियाएं करता है जैसे तो आपको आपके पूरे बॉड़ी को देखेगा लेकिन फिर देरे-देरे क्या होता है फिर आपके चेहरे को फिर आपकी नाग मुह ऐसे मतलब उस पार्ट को देरे-देरे वह स्पेसिफिक चीज को देखना स्टार्ट कर देता है एसे अगर हम दोलने की प्रक्रिया को देखें तो ऐसा नहीं कि बच्चा सीधे उठते दोलने रगता है तो यहाँ पर दोलना एक विशिष्ट प्रक्रिया है लेकिन उसके पहले बच्चा थोड़ा सा जैसे बढ़ा होगा बैटना सीखेगा फिर थोड़ा उठना सिखेगा मतलब पने पैरों फिर खड़ा होना सिखेगा और हलका फिलका फिल चलना स्टार्ट करेगा और फिर चलने के बाद वह दौलना स्टार्ट करता है तो पहले वह सामाने क्रिया करता है उसके बाद वह एक विसिष्ट क्रिया की विसिष्ट क्रिय है बच्चा चाहे जहां का हो इसे पीछले पीछे मनने पड़ा कि निश्चित अनुक्रम का शिद्धान्त इसे ही कि पहले बच्चे की गर्भा अवस्था आएगी फिर उसका सैसवा आवस्था फिर बाले आवस्था फिर किसोरा आवस्था ये सब ही बच्चों में एक निश्चित क्रम में आता है वो चाहे बच्चा चाहे जहां का हो चाहे जिस वाता वरण में हो तो इसे लिए समान प्रित एक to be the लेकिन बिकास की तो прक्राइबबिकासेr लेकिन ये या जैसे ब्यकास काफी पहले से तेज हुआ फिर उसके अब भी他說 quarter हसे फिर फिर हosit होगया इस था टेज हूग अजले हो घ्री होगया यह तुम चलता डेंकिन सब्सक्राइब करता है इसलिए इसे चक्राकार या वर्तुलाकार का शिद्धान कहते हैं तो बच्चे का विकास होता है वह पहले हो सकता है तो इस तरह जीवन परजन चलता तो है लेकिन यह एक रेखिये नहीं होता है अगला शिद्धान्त है पूर्वा नुमान का शिद्धान्त है जैसा कि अपने गाउं में क्या होनहार बलवान के हो चीकने पाथ मतलब उसके बच्चे बहुत होनहार होते हैं जब वह बच्चपन में पैदा होते हैं तभी उनके पैर जो होते हैं वह बिल्कुल चिकने होते हैं उससे सवन में आ जाता है कि बच्चे आगे चलकर काफी होनहार होंगे मतलब बहुत यह अच्छे होंगे काफी उचाई तक जाएंगे तो उसी तरह विकास का इसलिए पूर्वानुमान का सिधान्त या प्रिंस्पल ओप्रेडिक्शन दिया गया है जिसमें कहा गया है कि बच्चे का विकास कैसा होगा या उसके वर्थमान को देखकर बताया जा सकता है उसका पूर्वानुमान किया जा सकता है प्रत्यक बच्चे की विकास की दर को देखकर उसके भविष्च में किस प्रकार उसका विकास होगा इसका पूर्वानुमान लगाया जा सकता है तो प्रिंस्पल ओप्रेडिक्शन में उससे बताया जा सकता है कि बच्चे का कितना होगा, यह सामारे साइंटिस्टों ने सर्ज किया है, तो उससे यह पता लगाया जा सकता है, अगला सिध्धान्त है, एकी करण का सिध्धान्त, इसे समन्मे का सिध्धान भी कहते हैं, इस सिध्धान्त के नुसार बालक सबसे पह सीखेगा अपने माइंड पर कंट्रोल करना सीखेगा तो जब पहले विकास क्या होता है अलग-अलग बच्चे के अलग-अलग अंगों पर अलग-अलग तरह से होता है लेकिन जब बच्चा पुरी तरह से बिक्सित हो जाता है तो अपने सभी अंगों पर कंट्रोल करना सीख जाता है और सभी चीजों का एक साथ प्रियोक करके कोई काम करने लगता है जैसे माली जब बच्चा अभी हलका सा उठके मृटकर बैठना चालू किया है फिर वह चलना चालू कर देगा फिर अपना हाथ पैर से मलब कुछ पकड़ना इतर चालू कर देगा लेकिन जब अपने हाथ का भी प्रियोग करेगा और अपनी आखों का भी प्रियोग करेगा और अपने दिमाग का भी प्रियोग करेगा तो जितना भी विकास उसका हुआ है सभी को एक सात्वा एक ही करण करके उसका इंटिग्रेट करके उसका यूज अपने काम में करने लगता है तो इस अगला सिध्धान्त है अंता संबंद का सिध्धान्त इसे हम परसपर संबंद का सिध्धान्त भी कहते हैं और इसे थांडाइक ने दिया है इस सिध्धान पर हम कहते हैं कि जो बच्चे के सिध्धान के अलग-अलग पहलू है जैसे उसमें बोलते हैं कि जो बच्चे का विकाश होता है वो फिजिकली भी होता है सोसल होता है और mentally भी होता है और emotionally भी होता है तो यह सब जो बच्चे का विकाश होता है अलग-अलग तरह से तो होता है लेकिन यह आपस में कहीं न कहीं एक दूसरे से जुणा रहता है जैसे अगर बच्चे के मालेजे कि उसके पैर में कहीं चोट लग गई है तो उस चोट त सभी कहीं आप yağप कोई प्रभाव पढ़ेगा इसलीछ कई बालक का विकास सही रूप से नहीं हुआ तो बालक संबूण विकास नहीं कर पायेगा उबर मैं सब आपस में संबंद नहीं रहा तो हम कहेंगे कि बच्चे का विकास अभी सही से नहीं हुआ है अगला सिध्धान्थ है इसे हम बोलेंगे इसी नहीं है जयसा नहीं हम जानते हैं कि जो पूरी दुनिया cómoa उसके हिसाब से चले वही हो जैसे से बत्चा बड़ा होता है तो उसके अंदर रही deepen होने लगता है इसलिए कहा जैता है कि जो बच्चे का विकास है वह इगो सेंटरिज में से एलो सेंटरिज में की ओर चलता है जैसा कि जीन प्याजे ने बताया है कि बच्चे के अंदर जो बच्चा छोटा होता है तो उसके अंदर इगो सेंटरिज में की भावना होती है तो उसी तरह से जब बच्चा बिल्कुल छोटा होगा तो अहमवाद प कहीं कहीं कोई रोल है तो वह फिर सर्ववाद या एलोसेंटरिज्म की भावना का भी विकास उसके अंदर होने लगता है और उसे वह समझ जाता है तो बच्चे का जो विकास होता है वो एगोसेंटरिज्म रहे होता है दूसरे पर एपर होता है उसका हर इसके आपर लोग जो और बड़े हैं वह देखते हैं लिकिन बड़ा होता जाता है फिर वह उसके अंदर अगर वीडियो पसंद आई है तो इल्कुल वीडियो को लाइक करिएगा और इसे जतना राधा ज़्यादा हो सकते उतना सेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आई एक बार हम सिध्धानतों का फिर से रिविजन कर लेते हैं जिसमें हैं अन्ता संबंद का सिध्धान पढ़ा और बताया कि जो बच्चे के विकास के अलग-अलग पक्ष हैं अलग-अलग पहलू है वह कहीं ने कहीं आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं किसे अगर बच्चे के सरीर में कोई चोट लग गई तो हमानसिक रूप से भी अपने आपको सही इस्तिती में नहीं पाता है इससे पहले एकी करण का सिध्धान इसमें बताया मैंने कि जो बच्चे होते हैं बच्चे के जो अलग-अलग विकास के पहलू है जो अलग- दिया गया है इसके लावा पूर्वानुमान का सिध्धान जिसमें मैंने बताया कि बच्चे की वर्तमान में क्या विकास हो रहा है उससे देखकर उसके भविष्य के बारे में प्रेडिक्शन किया जा सकता है इसके पहले सिध्धान में चक्राकार या वर्तुला का सिध्ध के बारे में मैंने बताया इसके पहले समान प्रकिमान का शिद्धान जिसमें मैंने बताया कि बच्चा चाहे जहां का हो जिस वाता वरण का हो उसमें जो उसका पैटर्न होगा विकास का वो बिल्कुल सेम होगा सभी में सहसव आवस्था वाले आवस्था या एक साथ एक पर लिया कि शमान प्रतिमान का सिध्धान भी कहा जाता है और इसके पहले की सिध्धान ने बताया कि बच्चे का जो विकास होता है वह वंसान उक्रम और वातावरण की अंता क्रिया का उत्पाद होता है मतलब कि बच्चे के विकास में उसके जो हेरेडिटी है मतलब उसके माबाप से जो उसके गुण सूत्र मिले है गुण मिले है वह तो उसके विकास को प्रभावित करते ही है सब में कुछ न कुछ अपनी अलग-अलग quality होती है तब कि सोचने के अलग-अलग शमताएं होती है वो मांसिक रूप से, सारेजिक रूप से, सामाजिक रूप से और सामवेगिक रूप से कही न कहीं एक दूसरे से भिन होते हैं तो इस प्रकार उनका विकास भी भिन-भिन प लेकर बाहर की ओर होता है इसके पहले कि सिध्धान मैंने बताया प्रिंस्पल आफ कोंटिनूटी या निटंतरता का सिध्धान इसमें बताया गया कि बच्चे का जो विकास होता हुए लगातार चलने वाली प्रक्रिया है विकास जो होता है लेकिन या पूरे जीवन-परि और तब से लेकर जब तक बिच्छा जिंदा रहता है जब तक उसका जीवन है तब तक उसका विकास होता रहता है इसे बर्थ टूदित या गर्व सेक्ष कबर तक चलने वाली प्रक्रिया भी कहा जाता है तो आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया तो झीवादू झाली प्रक्रियो में भाता है तक उसका ब तक उस्दाने भादित झाली तक भ्रॉवज के तक बिच्छाने पैसे में उत्वम् Ohवड़कर शीने है उत्व अभ तक उसका झाली वीडियो